31 बार हारबारे बावजूद भी मैं फिर से मैदान में उतरिया है और 32 वी बार करणपूर विधान सबा से नमानकन पत्र दाखिर करे वे कि गम और बढ़ती उमर इंसान रोग होसलो तोड़ देवे पन आज मैं आपने जी इंसान रे बारे में बतावा जारी हूँ बारी हिमत और जजबो बढ़ती उमर इसाथ कम नी हुए कई लोग के वे कि गम और बढ़ती उमर इंसान रोग होसलो तोड़ देवे पन आज मैं आपने जी इंसान रे बारे में बतावा जारी हूँ बारी हिमत और जजबो बढ़ती उमर इसाथ कम नी हुए बेबीफल हुबारे बाद भी आशनी छोड़ी और खुद्री हिमत कम न बारो नाम है तीतर सिंग जो करनपु विधान सबा शेतर रहे एक छोटा सा गाम में रहे हैं और मंडरे गा में दीहारी मजदूरी करें तीतर सिंग रही आर्थिक इस्तिती ठीक नी हुबारे बाद भी बे खुद्रे चुनाव लड़वारों जुनूर ने कम नी हुआ दिय चुनाव लड़ता लड़ता उमर बीदवान आएगी तीतर सिंग पंच सरपंच से लेद लोगसबा तक हर चुनाव लड़ियों है अलग बात है कि जो हक वाबारे लिए बे चुनाव लड़िया हा साथ दश्कां से चुनाव मैदान में हा बेहक बाने आज तक नहीं मिल्या 31 बार हार बारे बावजूद भी बे फिर से मैदान में उतरिया है और 32 बार करणपूर विधान सबा से नमानकन पत्र दाखिल करयो है तीतर सिंग री हर बार जमानत जब्त हुई है बीरे बात भी बाने उपर चुनाव लड़वारों जुनून सवार है चुनाव लड़वा तीतर सिंग रे उपर चुनाव लड़वारों जुनूने वो तब सवार हुई हो जब जब जवान था बीवक्त और बै और बाने जियान रख कई लोग नहरी इलाका में जमीन आवंटित से वंचित रह गया बाणी मांग थी कि सरकार भूमिहीन और गरीब मजदूरा ने जम चुनाव लड़नों शुरू कर दियो विरे बाद तो मतलब बाने चुनाव लड़वारी आदत ही होगी एक रे बाद एक चुनाव लड़ता चला गया हाला कि बाणी व्यक्तिकत इस्तर पर जमीन आवंटित करवाने वाली मांग आज तक पूरी नहीं हुई है बारा बेटा पर पची सो रुप्यारी नगदी है बाणी ने कोई जमीन है ने जायदाद है ने ही गाड़ी और कोई घोड़ा है तीतर सिंग बताया कि कई बार नामानकन पत्र दांकिल करने के लिए बाने खुदरी बकरियां और घरो समान भी बेशनों पड़ियो है बाने पास करीब दो दर्जन बकरियां थी जो अब केवल तीन ही बची है इबार भी बे उधार और चंदों इखटों कर रुप्या जमा करया बीरेबाद नामानकन दाखिल कियो है रोचक बात आ है कि बुजर्ब तीतर सिंग कोई भी शोचल मीडिया प्लेटफॉम पर नहीं है पन्खुदरी प तीतर सिंग और वीडियो लोगा में चर्चरों मुखे विशे भी हैं आगामी विधानसबा चुनाव में तीतर सिंग किता वोट खुद्रे नाम करें और देखनों दिल्चस्प रहेगो करनपूर में बीजेपी से सुरेंदरपाल सिंग टीटी मेदान में है और कॉंग्रस वर्तमान वधाय गुर्मी सिंग मेदान में है झाल झाल में है